राज्य में अनुकंपा के आधार पर मिलने वाली नौकरी के नियम में नीतीश सरकार ने बड़ा बदलाव किया है। यह बदलाव पटना हाईकोर्ट के निर्देश के बाद सरकार के द्वारा किया गया है। दरअसल एक मामले में पटना हाईकोर्ट ने लापता सरकारी कर्मियों को लेकर कई तरह के नियम में बदलाव के आदेश दिए थे। आपको बता दें, बदलाव के बाद नियम यह बन गया है कि अगर कोई सरकारी कर्मचारी लापता हो जाता है तो उसके लापता होने से 12 वर्षों के बीच तक आवेदन किया जा सकेगा। पहले यह नियम मात्र पाँच वर्षों का था, लेकिन हाईकोर्ट ने कहा कि धारा एक के मुताबिक जब तक सात वर्ष पूरे ना हो जाएँ लापता व्यक्ति के, तब तक उसे सरकार मृत घोषित नहीं कर सकती है। इस आधार पर किस कैसे पाँच वर्षों के भीतर ही कोई आवेदन दे सकता है। वहीं इसमें यह भी नियम जोड़ा गया है कि अगर लापता सरकारी कर्मचारी का आश्रित नाबालिग है और 12 वर्षों बीतने के बाद भी वह बालिग नहीं होता है तो विशेष परिस्थिति में उसके बालिग होने तक इंतज़ार सरकार करेगी। हालाँकि इसमें यह भी कहा गया है कि बालिग होने के एक वर्ष के भीतर ही अनुकंपा के आधार पर नौकरी के लिए आवेदन करना अनिवार्य होगा। ETV Bharat के लिए अभिषेक कुमार, पटना।